Hello friends, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको बेडशीट्स जो है वो प्रॉपरली कैसे वॉश करना है। और जो ये मेरा वॉशिंग मशीन है वो बॉश कंपनी का है और एट के जी इसकी कैपेसिटी है, बारह सौ आर पी एम है। तो बहुत लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि मैम मुझे बेडशीट की वीडियो आप प्लीज़ डाल के बताइए कि आप कैसे वॉश करती हैं। तो ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो इसीलिए आज मैं आपको इसमें डिटेल में बताऊँगी। तो चलिए पहले मैं आपको अपना बेडशीट दिखा देती हूँ कि मैं इसमें कौन सा वॉश करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास ये सिंगल बेडशीट है जो कि कॉटन का है। इसका जो फैब्रिक है वो कॉटन है। दूसरा बेडशीट भी सिंगल बेडशीट है और ये सिंथेटिक प्लस कॉटन मिक्स है, दो हो गया। और तीसरा ये डबल बेडशीट है, तो ये भी सिंथेटिक प्लस कॉटन मिक्स है। तो ये तीन बेडशीट्स है और इस बेडशीट का दो पिल्लो कवर है। तो ये हो गए टोटल पाँच यहाँ पे क्वांटिटी है। तो मैं ये सारे आपको इकट्ठे वॉश करके बताऊंगी। तो वॉश करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं कि अगर कॉटन के सिर्फ अगर बेडशीट्स हैं तो सब लोग कॉटन वाला फंक्शन यूज़ करते हैं। और अगर कई, जैसे इसमें मैंने दो फैब्रिक इंक्लूड किया है इकट्ठे धोने के लिए, तो कई सारे क्या करते हैं मिक्स लोड में डाल देते हैं कि इस कई तरह के फैब्रिक है तो हमें इकट्ठे ही धोना है, तो हम सारे इकट्ठे ही डाल के वॉश कर लेते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताऊँगी कि आप मिक्स लोड में कपड़े इतने अच्छे से नहीं धुलते हैं। अगर आप, ऐसा नहीं है, मैं अगर ये सिंथेटिक प्लस कॉटन मिक्स को अगर कॉटन में भी वॉश करूँगी तो भी बहुत अच्छे वॉश होंगे। तो मैं आज आपको अपने बेडशीट्स कॉटन वाले फंक्शन में वॉश करके दिखाऊंगी। तो पहले मैं बेडशीट्स को वॉशिंग मशीन में डाल दे रही हूँ। तो ये मैं सारे बेडशीट्स इसमें डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा फैलाते हुए डालेंगे। और अब मैं डोर बंद कर दे रही हूँ। तो कपड़े डाल दिए हैं मैंने। अब डिटर्जेंट डालेंगे। बस इतना डिटर्जेंट काफ़ी है।
ये मैं सर्फ एक्सेल का लिक्विड डिटर्जेंट यूज़ कर रही हूँ, जो मैंने सिर्फ ढाई से तीन चम्मच ही डाला है। डोर को लॉक कर देंगे। प्लग मैंने ऑन नहीं किया है, पहले मैं पहले प्लग ऑन कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने प्लग ऑन कर दिया है। अब मैं यहाँ पे, जैसे सब लोग मिक्स लोड को यूज़ करते हैं, लेकिन मैं बेडशीट्स के लिए हमेशा कॉटन यूज़ करती हूँ। अगर मिक्स कॉटन भी फैब्रिक है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसमें कॉटन में वॉश करके आज आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे फोर्टी टेम्परेचर पे ये ले रहा है वॉश करने के लिए, एक घंटे का समय ले रहा है ये। और आरपीएम चेक कर लेते हैं तो आरपीएम भी बारह सौ ले रहा है। जो सेटिंग ये ऑटोमेटिक लेता है उसमें हमें बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करनी है। तो यहाँ पे मैंने कॉटन फंक्शन लगा दिया है, यहाँ पे मैंने सब कुछ चेक कर लिया है। बस मैं यहाँ पे अब स्टार्ट कर दूँगी। यहाँ पे साइन आ गया डोर लॉक का, डोर लॉक हो गया है। अब यहाँ पे कपड़े धुलने स्टार्ट हो गए। तो सबसे पहले पानी आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो भी जैसे भी ये वॉश करेगा, मैं अब वीडियो को स्पीड में आपको दिखाऊंगी और उसका नीचे सबटाइटल में लिख के आपको बताती रहूँगी कि ये मशीन क्या कर रहा है। अगर मैं बोल के पूरी लंबी वीडियो बनाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। तो अब मैं स्पीड में ट्यून के साथ आपको दिखाऊंगी।
तो यहाँ पे वॉश कंप्लीट हो गया है। तो चलिए अब मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। machine ऑफ कर देना है, डोर को ओपन करेंगे। देखिए कितने अच्छे से साफ हो गया है। ये डबल बेडशीट आप देख सकते हैं, इसमें लाइनिंग बिल्कुल भी नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत तो है, मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगी, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है। और ये कॉटन वाला, ये दो पिल्लो कवर और ये कॉटन वाला, ये देखिए कितना अच्छा क्लीन हो गया है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरीके से वॉश करिए। कॉटन सेक्शन में आप इस तरह के कपड़े भी डाल के वॉश कर सकते हैं। कॉटन वाले फंक्शन में कपड़े बहुत अच्छे से वॉश होते हैं। अगर आपके डेली वेयर के कपड़े हैं तो वो भी आप कॉटन सेक्शन में सेलेक्ट करके वॉश कर सकते हैं। आपको मिक्स लोड से अच्छा रिजल्ट कॉटन सेक्शन में मिलेगा और उसमें इस कैटेगरी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आपके कपड़े किस फैब्रिक के हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और आपको भी और भी कोई वीडियोस चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके लिए उसके रिगार्डिंग भी वीडियो बना के अपलोड कर दूंगी। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में अपने Bosch washing machine के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।